महा समून बेल सोडा रेलवे ट्रैक पर अग्यात पूरुस की लास मिली है सुचना पर पहुंची पुलिस ने मर कायम कर चाल्च मिलिया है मिर्तक की उम्र करीब 30 सल बता ही जा रही है मिर्तक के बारे में पुलिस को अभी तक कुछ पता नहीं चल पाया है गुरेला पेंडरा जिले की खाद इभाग की टीम ने जाच के दोरान पेंडरा नया बस्टेंड स्थित नवीन काविया पेट्रोल पम के संचालक दोरा लैसेंस प्रस्चुत नहीं किया जा सका जिसके कारण खाद ने रक्षक नेट्वर्सिंग राठोर जितेंदर वासुदेव चितरा गौताम और जोती मिसला के संचित दल दोरा पेट्रोल पम में उप्लोद स्टाप को जब्त कर पेट्रोल पम सील कर दिया गया रैपूर जिले के तिल्दा इलाके में एक महला की गला घोट कर हत्या के बाद सौ को सुनी जगह में फिक दिया गया वार्दात के बाद हत्यारे मौके से फरार हो गए प्लिस मामला दर्चकर आरूपी की तलास कर रही है खपरी कला निवासी कुन्ती बाई साहू नाम की महिला का साओ सीनोदा गाओं के नरसीरी की पानी टेंकी में मिला है राज़ानी रैपूर के कैफे में हुका पिलानी की जानकारी पुलिस को मुगबिर की सूचना पर मिली थाना तेली बांदा पुलिस दोरा मरिन ड्राइव इस्थित वाई अर्थ कैफे एंड रेस्टोरेंट में रेटकर मालिक रवी आहुजा को हुक्का पिलाते पकड़ा गया आरोपी के कब्जें से दोनग हुक्का पॉर्ट जबति किये गया है राददानी रैपूर के सारदा चौक इस्थित एक अकबार के गुदाम में आग जिनी हो गई अकबार के गुदाम में लगी इस आग में लाखो का माल जलकर खाग हो गया है आग कैसे लगी अब तक पता नहीं चल सका हाला कि रेस्क्यू टीम ने अगनिसा जताया कि शौर्ट सर्कीट वज़े से ये घड़ना हुई होगी महा समुन जिले में शनीमार को जलब छिलपावन चौक के पास एक पेट्रोल पंप से एक किसान के मोटर सैकल के डिगी से एक लाख रुपे पार होने की खबर सामने आ रही है मामला पटलेवा थाना अंतरगत का है जिसका सीसे टीवी फूटेज भी सोसल मीडिया में सामने आया है के सरकंडा थाना चेतर में लोदि पारह के जैराम मेटल्स में 7.5 लाख रुपे की उठाइगी परिक करने आ रुपी को सरकंडा पुलिस ने गिरुपतार किया है आरोपियों को सिकायत के करीब आदे हिंटे बाद ही पुलिस ने धर्दबोचा आरोपियों में तीन महलाएं और एक नाबालिक सामिल है तीनों महलाओं ने नाबालिक की हाथों बैक से भरी रेकम को पार करवाया था सबी आरोपि महरास नाकपुर के रहने वाले हैं अम्मिकापुर के बहुत चर्चित दीपक गुपता हत्याकाण के मामले में फरार आरोपी की गिरुतारी के बाद आरोपी के परिजनों ने कुतवाली में जमकर हमगामा किया उन्हेंने आरोपी को छोड़ने की मांग के साथ जहर खालेने की धमकी भी दी फिनेयल की गोली लेकर थाना पोची मेलाओने पुलिस पर तमाम आरोप लगाए छदम नामों एवं फरजी मोबाईल एवं स्लिम का उप्योक कर प्रलोभन देकर विश्वास में लेकर लोन पास होने का जहसा देकर विबी ने बैंक खातों में दुखा तड़ी से रकम जमा करने वाले एक आरोपी राहूल वर्मा को कोरबा जिले की दर्ली पुलिस ने 25,000 रुपे वो मोबाईल के साथ दिल्ली से गिरुफतार किया है दुर्ग के पुलगाउं थाना छेतर सीत आनन्द मंगलम रिशॉर्ट के कमरे से सोने चांदी से भरा लेडिस बर्स चोरी करने वाले कायस्त परा दुर्ग निवासी चोर सौराव सर्मा को पुलिस ने गिरुफतार कर उससे चोरी किये गए सोने का हार सोने का जुमका चांदी की कमर बंद वो नगत रकम रामत कर लिये है बर्रामपूर दिले से एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि सौर्ट सर्कृट से प्रावाइट स्कूल की बस में आग लग गई इस आग जनी में बच्चों की जान बच गई बस में धुआ उठने पर चालक ने सूजबूश से वहन को रोका और सभी बच्चों को वहन से बाहर निकाल कर दूर ले गया राबदानी रैपूर के पुरानी बसी थाना छेतर में भटगाओं के पास दो यूकों में मार पिठ हो गई जिसमें आरुपी मनोश सुनकर के द्वारा पीडित रामेस्वर साहू के द्वारा गाली ग्रोज करने से मना करने पर गदानूमा ठोस वस्तू से पीडित को मारा गया जिससे वज चोटी लो गया जिस पर तत्काल कारवाई करते हुए पुलिस ने आरुपी को गिरुफतार कर लिया है सिल्को मैंगनीज के बैंग में से उसी रंग का पत्थर मिला कर सिल्को मैंगनीज निकाल कर वा बेचकर दोखा दड़ियें में गबन करने वाले ट्रांस्पोर्टर चोरी का माल बेचने वा खरिदने वाले सहीत 7 आरुपियों को रैपूर की साइबर सिल्को मैंगनीज कूल 18,850 किलो ग्राम कीमत लगबग 32,998 रुपे तता घर्चना में परविक्त दो नक ट्रक को जबत किया है रायगाट जेले में खरसिया गवा घरगोड़ा थाना चेतर में दो लोगों की लासे मिली है खरसिया पुलिस ने मौके में सुसाइड नोट बरामत किया है गरगोडा पुलिस ने पताया कि मृतक मिर्गी बिमारी से गरसी था अचानक मिर्गी की जटके आने से वो पानी में डुग गया जिससे उसकी मौत हो गई ब्लासपुर जिले की हिर्री पुलिस ने ट्रक चालकों में सराप का लालाज देकर चोरी का डीजल खरीदने वाले बाप बेटी की जोड़ी को गिरुफतार किया है पकड़ गया आरोपियों से चोरी का 150 वीटर डीजल गोदाम से बरामत किया गया है वहीं आरोपियों से 55 पौव देसी प्लिन सराप जब्त कर 11,700 बल्क लीडर मजीरा जब्त की गई है ब्लासपुर जिले की चकरभाटा पुलिस ने चतावना रोड इंदू इमिजिका में तास पत्ती से हार जित का दाउन लगा कर जुवाँ खेलने की सुचना पर घेरा बंदी कर रेट कारवाई की गई आरोपियों द्वारा जुवाँ खेलते पाए जाने पर 52 पत्ती तास और 1,23,000 रुपे नगर जब्त कर जुवाँ की कारवाई की गई राइगार जिले की तमनार पुलिज और लोहा चोरी में सनलिप्त होने की मुग्बिर सुचना पर ग्राम बुडिया के राजेस परजा को पकड़ कर कड़ी पुच्ताश कर राजेस परजा के भाई राकेस परजा, राजकुमार परजा एवं भतिजा आजय परजा को आठ फरवरे की रात्री जिंदल कंपणी के सीसी पीसी बेल्ड लाइन से लोहा का रोलर चोरी करने के आरोप में गिरुखतार कर चोरी का रोलर जब्त किया गया है राइपूर के एरपोर्ट से जैपूर के लिए निकले एक यातरी का 35,000 रुपए कैश चुरी हो गया जब यातरी ने नराजी जताई तो एरलाइन्स के लोगों ने कोई जवाब नहीं दिया ये वारदात नया पार रैपूर इलाके में रहने वाले एक व्यक्ति के साथ हुई है बलोदा बजार पुलिस ने मोबाइल फोन से यौन उत्पिडन के मामले में आरोपी को बोपाल से गिरुपतार किया है आरोपी ने अपमानित करने वा असली लवा गंदे सब्दों के वो फोटो सहीत फेस्बूक में अपलोड किया था पुलिस ने घटना में उप्योग मोबाइल वा सिम को आरोपी से जब्त किया है कोरबा जिले की पुलिस और प्रशासर ने सजिक्त रूप से मलगाओं में संचाली तेक आवयत कोल डिपो में छापा मार कारवाई किया है यहां भंडारीत लगबक 50 संट कोईला मिला है देर रात को की गए इस कारवाई के दोरान एक टेक्टर भी जब्त किया गया अधिकरीट जैमीन वाप पेडों का मुआज़ा नहीं मिलने पर गराम पूरैनय की ग्रामेरा जिले में गेवरा रोड पिंडर रोड रेल कोरिडोर का निर्मान कारिप बंद करा दिया है किसानों ने कहा कि जब तक मौवजा नहीं मिलेगा तब तक काम शुरू नहीं करने दिये जाएगा जानगीर जिले में किसान से 16,50,000 रुपए की ठगी करने वाले आरोपी को पुलिस ने कोलकुताव से गिरिफतार कर लिया है आरोपी ने किसान के यहां मोबाइल का टावर लगवाने और टावर का किराया 40,000 रुपए हर मेहने देने का जासा दिया था फिर सेकेरोटी मने के नाम पर धिरे धिरे कर उसे 16,50,000 रुपए ठक कर गायब हो गये थे जान्जगीर जिले के एकलतरा ठाना छेतर में देर रात हुए सड़क हाथसे में एक योग की मौत हो गई योग बाइक में सवार होकर अपने घर लौट रहा था इसी दोरान सामने से आ रहे है टेलर ने उसे टक्कर मार दी घटना के बाद गुस्साई भीड ने मौआवजा और नौकरी की मांग को लेकर करीब चार घंटे तक चक्का जाम भी कर दिया कवरदा जिले के सहसपुल लोहारा थाना छेतर के ग्राम मगर वहां में बहु की हत्या के प्रयास के मामने में पुलिस ने महला की सासवा दादा ससुर को गिरुपतार किया है आरुपियोग ने एक राय होकर बहु नम्रता को जान से मानने की नियसे मिट्टी तिल लाल कर आग लगा दी इससे उसका चहरा, दोनों हाथ, छाती, कबर, पेट और पैर पूरी तरह से चल गए अंतागड को जिलव नाने की मांकुल लेकर एक बार फिर सी आहां के ग्राम मेंडों का गुस्ता फुटा है इससे लेकर लोगों ने सनिवार को जम कर हंगामा किया साथी अंतागाड नरैंपूर्ट रोड पर साड़े आठ घंटे तक चक्का जाम कर दिया मौववसालाप की अवेद रूप से बिकरी के लिए ग्राक की तलास कर रहे एक रिक्ती को कांकेर पुलिस ने गृपतार के लिया है पुलिस ने उसके कबजे से दस लिटर मौवसालाप जब्त की है और उसके खिलाप आपकारी एट के तहर मामला दर्च किया है कांकेर शहर के जवार वाड में अग्याच चोर ने दो कार के चक्के वा अलने समान चोरी कर लिया है सरीवार की सुबा जब कार मालिक को इसकी जानकारी हुई तो उसने पुलिस थाना में शिकायत दर्च कराई जिसके बाद पुलिस ने मामले की जांच में जुट गई है दमतरी कांके नेसनल हाईवे पर अमबेटकर चौक में ट्रक ने एक्टिवा को ठोकर मार दी दुरगटना में स्कुल की चुट्टी के बाद चाची के साथ इसकुटी में सवार होकर घर लोट रहे बारावर्ची चातरी विपुल सोनी की मौत हो गई साथी का जहांसा देकर यूती का देहिंक सोशल करने के मामले में जस्पुझीले की पत्थरवाँ पुलिस ने आरोपी को गिर्फतार के लिया है जो बिसवर्थी पीड़ता ने 18 फरवरी को ठाने में आरोपी के खिलाब शिक्यायत दच कराई थी मायके में रहकर बच्चों का लालान पालान कर रही पत्थनी की पती ने कुलहाडे से हमला कर हत्या कर दी गटना के सुचना पजस्पुर जीले की सणना पुलिस ने अपराद दर्च कर आरोपी पती को गिर्फतार कर लिया है भाटापार्या की सुहला थाना छेतर में गराम भोताडी निवासी केरहाराम निर्मलकर अपने घर के आंगर में अवैद रूप से गांजा का एक पौदा लगा कर रखा हुआ था दोखागडी के आरोप में फरार तिल्दा इंडेस्टं बैंक में कारेरत महिला करमी सुसमिता तिरपाठी को तिल्दा पौलिस न गरिफतार कर लिया है सुसमिता ने बैंक के एक खातेदार के नाम एट्यम जारी कर रूपए निकाल लिया थे सुसमिता और 4 आनने पर 30 पुलिस ने थाना नियाले के आदेस पर 420 का मामला दर्च किया है